दोस्तों, आज से हम एक नया सीरीज़ शुरू कर रहे हैं HTML के ऊपर। यदि आप बिगिनर हैं और HTML के बारे में जानना चाहते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा सीरीज़ रहेगा। हम इसमें काफ़ी डिटेल में सारी चीज़ें कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि HTML क्या है। तो HTML is nothing but hyper text markup language. अब ये क्या करता है? It's a language for creating web pages. जो भी आप ब्राउज़र पे वेब पेज देखते हो वो कैसे बनते हैं? वो बनते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी कि HTML से बनते हैं। अब ये क्या मतलब करता क्या है ये ब्राउज़र के लिए? तो ये पूरा वेब का स्ट्रक्चर बताता है और ब्राउज़र को बताता है, इंस्ट्रक्ट करता है कि कैसे आ, मतलब कंटेंट को डिस्प्ले करना है। अब जो कंटेंट रहेगा वो किस टाइप का रहेगा आपका पैराग्राफ रह सकते हैं, हेडिंग हो सकता है, इमेजेस हो सकती है, बटन हो सकते हैं, टेबल हो सकते हैं और भी बहुत कुछ हो सकता है। तो ये सारा जो कंटेंट है वो HTML के द्वारा बनाया जाता है और वो सेम चीज़ हमें ब्राउज़र पे दिखाई पड़ती है। तो अब नेक्स्ट हम ये देखते हैं कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। मतलब HTML डॉक्यूमेंट यदि हम देखें तो क्या स्ट्रक्चर में क्या है। तो इसमें आप देखिए कि सबसे टॉप पे आपको डॉक टाइप HTML मिल रहा है। अब ये एक्चुअली ब्राउज़र को बताता है कि ये HTML डॉक्यूमेंट है। उसके बाद आपको आ, उसकी अंदर एक रूट एलिमेंट HTML मिलता है और उसी के अंदर आपको मिलता है हेड और आपको एक मिलती है बॉडी। ठीक है। अब बॉडी के अंदर क्या रहेगा, जितने भी आपके हेडिंग, पैराग्राफ, इमेजेस, वो सारा कुछ उसमें रहेगा। और हेड के अंदर आपको मिलता है टाइटल, लिंक्स और स्टाइल। जो भी आप मतलब बॉडी के अंदर आपने कंटेंट डाला हुआ है उसकी स्टाइलिंग करना है तो आप वो हेड में डाल सकते हैं। और लिंक क्या होता है मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कैसे मतलब आप आइकॉन टाइटल के बाजू में ला सकते हैं। तो ये दोस्तों एक सिंपल इंट्रोडक्शन मैंने बताया आपको। तो हो सकता है वीडियो आपको अच्छा लगे, अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करिए। अगली वीडियो में हम देखते हैं कि वी एस कोड को हम कैसे सेटअप करेंगे। Thank you.